दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग galaxy के बारे में जानेंगे, तो बिना समय गवाए शुरू करते हैं। galaxy, galaxy क्या होता है दोस्तों? देखिए, galaxy एक समूह है। किस चीज का समूह है? अनगिनत नंबर ऑफ स्टार्स, बहुत सारे गैसेस, मतलब unlimited gas, dust, planets, asteroids, comets, everything जो हमारे आकाश में है वो सब का एक समूह है। उस समूह को ही हम लोग galaxy कहते हैं। तो अब इतने सारे स्टार्स, प्लैनेट्स, एस्टेरॉइड्स ये एक साथ कैसे रहते हैं? तो ये एक साथ जुड़े रहते हैं ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन के कारण। ठीक है, आगे बढ़ते हैं types of galaxies. दोस्तों, हम लोग गैलेक्सीज को रेडियो रेडिएशन के बेसिस पे डिफरेंशिएट करते हैं। तो अगर हम लोग रेडियो रेडिएशन के बेसिस पे डिफरेंशिएट करें तो दो प्रकार के गैलेक्सीज होते हैं, normal गैलेक्सीज और radio गैलेक्सीज। अब normal गैलेक्सीज को देख लेते हैं, normal galaxy किसे कहते हैं दोस्तों? जो galaxy लेस रेडियो रेडिएशन करता है उसको हम लोग normal galaxy कहते हैं। बहुत सिंपल है। जो ज्यादा रेडियो रेडिएशन करता है वो हो गया radio galaxy, और जो कम रेडियो रेडिएशन करता है वो हो गया normal galaxy. अब इसमें normal galaxy में एक चीज और है कि ये नॉर्मली सेंटर में ब्राइट होता है और एज की तरफ थोड़ा डिम होने लगता है। ठीक है, अब देखिए normal galaxy को हम लोग फर्दर तीन प्रकार में डिवाइड कर सकते हैं। ठीक है, कौन कौन सा galaxy? तो elliptical galaxy, दूसरा spiral galaxy एंड तीसरा irregular galaxy. अब अगर हम लोग देखेंगे तो पूरे ब्रह्मांड में 18% गैलेक्सीज जो हैं वो इलिप्टिकल हैं और 80% जो गैलेक्सीज हैं वो स्पाइरल हैं और केवल 2% galaxy जो हैं वो irregular galaxy है। ठीक है दोस्तों, और इसी तीनों को अगर इलिप्टिकल, स्पाइरल और इरेगुलर को अगर एज के हिसाब से हम लोग अगर इसको समझने की कोशिश करें तो यंगेस्ट इनमें से कौन होता है? ये तीनों में से, ये तीनों में यंगेस्ट होता है irregular गैलेक्सीज। irregular galaxy सबसे यंगेस्ट होता है, उसके बाद मिडिल एज का spiral galaxy, spiral galaxy middle age के होते हैं और elliptical galaxy होते हैं ये ओल्डेस्ट होते हैं। ये तीनों में सबसे ओल्डेस्ट galaxy कौन है? elliptical galaxy. यंगेस्ट कौन है? irregular galaxy. ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं radio galaxy. मतलब वही मैंने पहले बताया था, radio galaxy मतलब जो, जो galaxy होते हैं ये radio galaxy normal galaxy से मिलियन टाइम्स ज्यादा रेडियो रेडिएशन करते हैं। बस यही अंतर है। What is normal? Which emits less radio radiation. What is radio galaxy? Which emits million times more radio radiation than normal galaxy. ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं milky way, जो जिसे हम akash ganga के नाम से भी जानते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि हमारा जो सोलर सिस्टम है वो किस galaxy का पार्ट है? तो milky way galaxy का पार्ट है। हम लोग किस galaxy में है? milky way galaxy में है। हम लोग akash ganga के नाम से भी जानते हैं। अब ये akash ganga, milky way, ऐसा नाम क्यों इसको रखा गया? नॉर्मली It contains millions of stars और ऐसा चमकता है जैसे लगता है कि दूध की नदियां बह रही हों। देखिए इस फिगर में मैंने दिखाने की कोशिश किया है कैसे ये एक नदी की तरह दिख रहा है, सफेद चमकीला नदी की तरह दिख रहा है, जैसा कि लग रहा है कि दूध की गंगा बह रही हो। इसीलिए इसका नाम रखा गया है akash ganga एंड milky way. ठीक है दोस्तों। दोस्तों ये फोटो देख के आपको लगता होगा कि ये कहाँ का फोटो है, ये कहाँ से लिया गया है, ऐसा आकाश तो हमें आजकल कहीं दिखता ही नहीं है। तो हाँ, आप सही कह रहे हैं, ऐसा फोटो और ऐसा दृश्य आजकल नहीं दिखता है because of light pollution. अगर आप कभी गांव एरिया में जाओ जहाँ पर, अ, लाइट नाइट में जो है लाइट वगैरह उतना नहीं जलता हो, तो आप, अ, अंधेरी रात में जब आप आकाश की ओर देखोगे तो हो सकता है लकली आपको ऐसा दृश्य दिख जाए। और शहरों में तो ऐसा दृश्य देखना पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि, अ, मुझे याद है कि जब मैं बहुत छोटा था तो उस वक्त कभी लाइट कटती थी तो मैं छत पे जब सोता था तो आकाश में ऐसा दृश्य लकली कभी-कभी देखने को मिल जाता था जब क्लियर नाइट स्काई है तो। लेकिन बचपन के बाद अब आज तक मुझे कभी नहीं दिखा because of light pollution. तो लाइट पोल्यूशन का सबसे बड़ा ड्रॉबैक ये भी है कि हम स्टार लाइट्स का जो मनोरम दृश्य है वो हम लोग मिस कर जाते हैं, हम नहीं देख पाते हैं, हम इंजॉय नहीं कर पाते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये वीडियो मैं यहीं ख़त्म करता हूँ। धन्यवाद।